कि अब शासनकर्ता वो होना चाहिए जो इस मिट्टी से निकला हुआ, जो यहां की संस्कृति को जानता हो, जो यहां की भाषा बोलता हो और जो आपका भाई हो, उस, वो उसको मुख्यमंत्री बनना चाहिए। और इसीलिए ये उड़ीसा के स्वाभिमान का सवाल है, स्वाभिमान का, कि उड़ीसा का मुख्यमंत्री हो और उड़ीसा के संस्कृति को जानने वाला हो और उड़ीसा की अस्मिता को पहचानने वाला हो, उड़िया की अस्मिता को पहचानने वाला हो। बोलो, मुझे वायदा करते हो? बोलो, वायदा करते हो मुझे? करोगे ना? आप बताओ, ये बीजू जनता दल के राज में भ्रष्टाचार हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ये अफसर भ्रष्टाचार कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? ये करोड़ों करोड़ों रुपए डकार गए कि नहीं डकार गए? बोलो, ये करोड़ों करोड़ों रुपए डकार गए कि नहीं डकार गए? ऐसे लोगों को आने दोगे क्या? ऐसे लोगों को आने दोगे क्या? मित्रों, ये मैं आपके साथ इसलिए चर्चा कर रहा हूं कि आज समय की आवश्यकता है कि आज भारतीय जनता पार्टी को आपका आशीर्वाद मिले। और एक बात और मैं बोलना चाहूंगा, सुभद्रा योजना को लागू करना है ना? सुभद्रा योजना को लागू करना है। मैं बहनों से सुनना चाहूंगा, सुभद्रा योजना को लागू करना है क्या? पचास हजार टाका दो साल में खर्च करने का मौका मिलेगा, पचास हजार रुपए। और बहनें अपने मर्जी से करेंगी, जो खरीदना चाहेंगी खरीदेंगी। ऐसी ताकत देने वाली योजना को आगे बढ़ाना है। और बताओ, ये जो हमारे रत्ना भंडार में उसकी चाबी खो गई है, मालूम है ना रत्ना भंडार की चाबी? वो चाबी वापस आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए? आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए? अगर रत्ना भंडार की चाबी चाहिए तो 25 तारीख को, 20 तारीख को, 1 तारीख को कमल की चाबी को घुमा देना, अपने आप रत्ना भंडार की चाबी मिल जाएगी। मित्रों, मैं आपका ज्यादा समय नहीं लूंगा, सिर्फ आपसे ये निवेदन करने आया हूं, उड़ीसा का बहुत दिनों तक उड़ीसा पर बहुत बड़ा अत्याचार हुआ है। उड़ीसा के लोग शांत प्रिय लोग हैं, लेकिन अब वो सहने वाले नहीं हैं और अब वो आगे बढ़ेंगे और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाएंगे, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है। और इसीलिए मैं कहूंगा, दुई थरा पद्मा दुई गुणा विकास, उड़ीसा रे होबे बीजेपी सरकार।